हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आपका स्वागत है मारे यूट्यूब चैनल आपका अच्छी होंगे तो अभी सुबह के बढ़ चुके हैं साथ स्कूल श्भी परइड़ी को निकाल लेते हैं वहाने के लिए जो चलिए निकाल लेते हैं एक आपका है देखे बहुत परिशान हो रहा था रूम में बैठके बहुत गर्मी लग रहा था तो इसले बारा अंदा में ले आए इसको गुद मॉर्निंग दोस्तों कैसे हैं आप सब और आज बेटा बोल रहा था कि ब्लॉगिंग मैं स्टार्ट करूंगा तो वो ब्लॉगिंग कोमेंट में बताईएगा जरूर तो दोस्तों यहां पर बना रहे हैं तड़के वाली दाल तो यह जाज भूंज ले रहा है तो इसके बाद टमाटा डाल देंगे इसमें और यह करी पता डाले हैं इससे खुसबूर बहुत अच्छे हो जाते हैं और पेस्ट भी बढ़ जात है और यहां पर टमाटा डाल देते हैं और इससे अच्छे तरह से पका लेंगे यहां पर टमाटा प्याज भूंग चुका है तो थोड़ा सा निक्स मसाला अड़ कर देंगे तो इस में और चना कर डाल एड़ कर देते हैं नहीं जनल थोड़ा सा फॉल जाएगा अब है जाएगा ताड़के वाले डाल रेड़ी तो यहां पे ताल अब थोड़ा सा पाच मिनट खोलेगा हो जाएगा तयार और इधर बनाया थे सुबह में लौकी की सब्जी और इसमें चावल बन चुका है और इधर बोदी के सब्जी बनाया है तो दूस्तों यहां पे खाना निकाल चुके हैं बेटा मांग रहा है कपसे खाने के लिए टुशन जाना है उसे अर इधर सब बरतन निकाल दिया है खाना पिना हो जाएगा तो बरतन धो लेंगे हैं कि यहां पे सारा अवरतिन के जिन कर लिये हैं और समेरा रह सब कोड़ा कोरा दोएं ग़िए और मैंने बहुत सारा कपड़ा घर में ही फैला दिये क्योंकि पारिश का मसम हो रहा ना तो घर के अंदर ही फैला दिये हैं और हो गया आज मसीन खराव वाशिंग मसीन जो अभी सारा खन अपिना हो चुका है और हम आ गये हैं बाहर में बैठने के लिए अभी बारिश नहीं हो रहा है इस बज़े से थोड़ा दिर बैठ लेते हैं और मेरा आज वाशिंग मसीन हो गया है खराव पता नहीं कब तक बनेगा आज जैसे तेसे करके कपड़ा धूल ग बनाए हैं फिर भी तो देखते हैं क्योंकि कपड़ा धोना सबसे हाड काम है मेरे लिए तो इतना जल्दी बन जाए उतना जल्दी अच्छा है तो दोस्तों मेरा वीडियो आपको कैसा लगता है अगर अच्छा लगता है तो लाइक जरूर करिएगा साथी साथ कॉमेंट कर दीजेगा और जो मेरे वीडियो पर नए जूड़ते हैं वो सस्क्राइब जरूर कर लीजेगा बेल आइकन हिट करना ना भूलिएगा तो हमारे वीडियो को पूरा देखिए और इंचोई करिए और आज मेरा बेटा ब्लॉग स्टार्ट किया है तो कॉमेंट में kenntर दिकल घ्चान्यडंूर कर रहा है कियो और उसको कीब को सौल करने के लिए पता जाय क्या कर रहा है यंदो उसे हम मौने करने के लिए पता मैं कय क्या कर रहा है तो यहां पर मेरा चाय उबल गया है साम का टाइम का चाय है जो जो साम में पीते हैं चाय आजाएए पीने के लिए यह हो गया है रेडी जैसी से चान लेंगे जैसे चान लेते हैं कप में ज्यादा बनाएं नहीं है कि हम पीएंगे और थोड़ा सा विदा पीएगा दोस्तों यहां पर आया है समोसा और चाय बनाए है वह चाय साथ में आजाएए आप सब भी खालीजिए समोसा और चाय जन्दी से आजाएए फटा फट वीडियो को यही तक रखते हैं एंड कर देते हैं वीडियो को मिलते हैं किसी अगले वीडियो में तब तक अपना ख्याल रखिएगा स्रप्षित रहिएगा तब तक के लिए बाबाई झालीजिए